Hello friends, welcome to mechanical tech Hindi. Friends, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि इंजन में थ्रॉटल बॉडी क्या होता है, कहां पर लगा होता है और ये क्या काम करता है। तो फ्रेंड्स, वीडियो को एंड तक जरूर देखें। वीडियो अगर अच्छा लगे तो इसे लाइक और दोस्तों के साथ शेयर जरूर कर दें और अगर आप मेरे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कर ले। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। फ्रेंड्स, जो traditional spark ignition petrol engine होते हैं वहाँ पे थ्रॉटल बॉडी उसके air intake system का एक पार्ट होता है, जो कि इंजन के combustion chamber के अंदर में जाने वाले एयर के फ्लो को कंट्रोल करता है। अब फ्रेंड्स, जो थ्रॉटल बॉडी होता है वो इन जनरल air filter और air intake manifold के बीच में लगा हुआ होता है और थ्रॉटल बॉडी एक हाउसिंग को कंटेन करता है जिसके अंदर में throttle plate होता है। अभी जो throttle plate होता है वो butterfly valve की तरह होता है, बीच में एक shaft होता है और उस shaft के अराउंड ये जो throttle plate है वो रोटेट होता है, उसका ओपनिंग और closing होता है। अब फ्रेंड्स, जब ड्राइवर accelerator pedal को प्रेस करता है तो उस accelerator pedal को प्रेस करने की वजह से क्या होता है कि जो throttle plate है वो ओपन होता है और throttle plate के ओपन होते ही एयर जो है वो इंजन के सिलेंडर के अंदर में जाने लगता है। अब जैसे ही ड्राइवर जो accelerator pedal है उसे रिलीज कर देता है तो ये throttle plate जो है वो क्लोज हो जाता है और एयर का सप्लाई बंद हो जाता है। अब जो मॉडर्न इंजन्स होते हैं वहाँ पे थ्रॉटल बॉडी में थ्रॉटल पोजीशन सेंसर लगा हुआ होता है और बहुत ही इंपॉर्टेंट ये सेंसर होता है। अब ये जो थ्रॉटल पोजीशन सेंसर है वो ये सेंस करता है कि जो throttle plate है या जो butterfly valve है उसका पोजीशन क्या है, वो ओपन है, क्लोज है, अगर ओपन है तो कितना ओपन है, क्योंकि जब हम लोग accelerator pedal को बहुत तेज़ी से प्रेस करते हैं तो उस टाइम पे चाहिए होता है कि हम लोगों को व्हीकल से हाई स्पीड मिले। अब हाई स्पीड के लिए चाहिए होता है कि हम लोगों को हाई पावर आउटपुट जो है, यानी कि इंजन के कंबसन स्ट्रोक के टाइम पे ज़्यादा पावर प्रोड्यूस हो। अब ज़्यादा पावर को प्रोड्यूस करने के लिए हम लोग को चाहिए होता है कि ज़्यादा अमाउंट ऑफ एयर इंजन के सिलेंडर के अंदर में जाए। तो थ्रॉटल का ओपनिंग बहुत ज़्यादा मैटर करता है, जो कि सेंस करता है थ्रॉटल पोजीशन सेंसर। अब इस ओपनिंग को ये जो थ्रॉटल पोजीशन सेंसर है वो फर्दर आगे भेजता है इंजन के ईसीयू यानी कि इंजन कंट्रोल यूनिट को, जिसे ये मालूम चलता है कि ज़्यादा एयर आ रहा है यानी कि accelerator pedal ज़्यादा दबा हुआ है, तो फिर वो क्या करता है, फ्यूल का सप्लाई को भी बढ़ा देता है ताकि जो एयर फ्यूल का मिक्सचर है वो एक सर्टेन अमाउंट में जो स्टोइकियोमेट्रिक एयर फ्यूल रेशियो है वो मेंटेन रखे। तो फ्रेंड्स, थ्रॉटल जो बॉडी होता है उसका जो थ्रॉटल वाल्व होता है वो बस यही काम करता है, उसके ओपनिंग और closing से एयर का फ्लो जो है वो डिसाइड होता है, वो कंट्रोल होता है। तो फ्रेंड्स, I am sure आज की इस वीडियो को देखने के बाद आप Throttle body के बारे में जान गए होंगे कि ये कहाँ होता है और क्या काम करता है। तो वीडियो अगर अच्छा लगा हो तो इसे लाइक और दोस्तों के साथ शेयर जरूर कर दे। वीडियो के बारे में और चैनल के बारे में अपनी राय आप मुझे कमेंट करके जरूर बताएं। इसके अलावा फ्रेंड्स, अगर आप मेरे चैनल पर नए हो या अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन को भी दबा ले ताकि आने वाले इंपॉर्टेंट वीडियोज़ के अपडेट आपको नोटिफिकेशन के थ्रू मिलते रहे। मिलता है अगले वीडियो में। Thanks for watching this video. Good bye.